टोयोटा की पहली ऐसी गाड़ी है जिसके अंदर आप लोग को CNG मिल जाएगी। एस और जी दो वेरिएंट के अंदर CNG आएगी। ये आपका इसका जी वेरिएंट देख रहे हो, गुड़गांव हरियाणा में ten lakh seventy five thousand rupees ये कॉस्ट करेगा। अगर आप इसको बलेनो से कंपेयर करोगे तो तीस हज़ार रुपये महंगी पड़ती है। अब इस तीस हज़ार रुपये में एक्स्ट्रा क्या मिल जाता है, एक तो आप लोग को जो इसकी वारंटी है यहाँ पे तीन साल की और एक लाख किलोमीटर की मिल जाएगी। वहीं बलेनो में देखोगे तो दो साल और चालीस हज़ार किलोमीटर की वहाँ पे वारंटी मिलती है। थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक चेंज है, बाकी जो इंजन है, ट्रांसमिशन है, बिल्ट है, वो सब कुछ आपको मारुति सुजुकी वाली मिलती है। टोयोटा का इसके अंदर आपको ऐसे मत सोचना कि टोयोटा की गाड़ी है ये। इसके अंदर ना आपको प्रोजेक्टर लाइट्स मिल जाती हैं और एलईडी में ही डीआरएल्स मिल जाते हैं और इंडिकेटर जो है वो हेलोजन बल्ब के साथ में मिलते हैं। अब बलेनो में और इसमें डिफरेंस ये है कि इसका जो बम्पर है वो चेंज है और आगे जो टोयोटा का लोगो है वो चेंज है। हेडलाइट के अंदर जो डीआरएल्स है वो चेंज मिलेंगे। बाकी इस वेरिएंट के अंदर आपको फॉग लाइट्स जो हैं वो नहीं मिलती हैं। अब इस गाड़ी के जो अलॉय व्हील्स है भाई मुझे पर्टिकुलरली अच्छे लगे हैं कंपेरेटिवली बलेनो से। अपोलो के यहाँ पे टायर्स मिल जाते हैं जिनका टायर सेक्शन मिलता है one ninety five fifty five R सोलह इंच का। गाड़ी के अंदर क्या है, फ्रंट तो आपको डिस्क मिलता है एंड रियर गाड़ी के अंदर में ड्रम ब्रेक आ जाता है। अब साइड प्रोफाइल से देखने में सिर्फ यही डिफरेंस मिलेगा बलेनो से। क्रोम डोर हैंडल्स गाड़ी के अंदर में आप लोग को मिल जाते हैं। ड्राइवर साइड और पैसेंजर साइड दोनों साइड में रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाते हैं गाड़ी को लॉक एंड अनलॉक करने के लिए। विंडो के नीचे क्रोम लाइन भी जो है मिल जाती है, बट जो टिंटेड ग्लास है वो इसके अंदर में नहीं मिलते हैं। ORVM क्या है, ऑटो एडजस्ट और ऑटो फोल्डेबल दोनों फंक्शन के साथ में इस वेरिएंट के अंदर में मिल जाते हैं। जो ये Glanza है 37 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ आती है, जो इसके अंदर में पेट्रोल का टैंक लगा हुआ है। ऐसा कुछ नहीं है CNG टैंक आने के बाद इसकी पेट्रोल की टैंक की कैपेसिटी कम हो गई, ऐसे कुछ भी नहीं है। रियर गाड़ी के अंदर में ड्रम ब्रेक ही आएगा। भाई जो अलॉय व्हील है ना काफ़ी बढ़िया से इसके अंदर में आप लोग को मिल जाते हैं। अब बैक प्रोफाइल से देखोगे तो भाई गाड़ी की लुक जो है ना ओवरऑल, मतलब किसी भी से भी कंपेयर कर लो, मतलब बलेनो हो चाहे Glanza हो, दोनों ही गाड़ियों की लुक काफ़ी बढ़िया सी इनके अंदर में मिल जाती है। इस गाड़ी के अंदर आपको एलईडी में टेल लाइट्स मिल जाती है, डिफोगर वाइपर दोनों चीज़ें मिल जाती है, हाई माउंट स्टॉप लैम्प भी मिल जाता है, स्पॉइलर भी जो है गाड़ी के अंदर में मिल जाता है, पार्किंग सेंसर्स भी जो है इस गाड़ी के अंदर में मिल जाते हैं, चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और जो कैमरा है वो भी आप लोग को इस गाड़ी के अंदर में मिल जाता है। और ये गाड़ी ना आपको 55 लीटर की वाटर कैपेसिटी के साथ इसके अंदर में CNG टैंक मिलेगा। अगर जैसे कंपेयर करोगे ना बलेनो या फिर Glanza, दोनों ही गाड़ियों में आपको बिल्कुल सेम सी माइलेज मिलेगी। और जो बूट स्पेस है भाई काफ़ी अच्छा इसके अंदर मिल जाता है। स्पेयर व्हील की जो प्लेसमेंट है आगे की तरफ में की गई है और उसके ऊपर एक कवरिंग सी दे रखी है। इसके अंदर कोई नट वाला सा सिस्टम नहीं मिलता है, साइड से आप ओपन करो सीधा आपका स्पेयर व्हील बाहर निकल के आ जाएगा। पार्सल ट्रे भी जो है गाड़ी के अंदर मिल जाती है। सेकंड रो की जो सीट है वो इसके अंदर में सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीटें मिलती हैं।
CNG टैंक आने के बाद में भाई सामान भी आप इसके ऊपर रख सकते हैं, बट सामान का ऐसा कुछ नहीं कि भाई सामान रखोगे तो आपका टैंक डैमेज हो जाएगा। ऐसे जो इसकी फ्यूल लिड दे रखी है ना CNG भरने के लिए, वो आपको जहाँ पेट्रोल भरेगा वहीं से ही मिल जाती है। और इसके अंदर में हेलोजन बल्ब के साथ में आप लोग को जो है बूट लैम्प भी मिल जाता है। अब भाई गाड़ी के इंटीरियर से बताता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर में मिल जाती है और क्या डिफरेंस मिलता है कंपेरेटिवली बलेनो से। यहाँ पे आप देख रहे हो तो ब्लैक में आपको लेदर मिल जाएगा, ऊपर की तरफ में बेज से कलर में यूज दे रखा है, बट बलेनो में क्या है यहाँ पे ब्लू कलर का मिलेगा। चारों पावर विंडो की चीज़ वगैरह सब कुछ थे। लेदर अपहोल्स्ट्री गाड़ी के अंदर में सीट कवर्स जो हैं आप लोगों को नहीं मिलती है। और यहाँ पे देखोगे तो इसके अंदर में इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल के लिए दे रखा है, फ्यूल के लिए दे रखा है और लाइट लेवलिंग के लिए इसके अंदर में मिल जाता है। टैकोमीटर, स्पीडोमीटर दोनों चीज़ें एनालॉग मिलती है। और ये फ्यूल गेज था CNG का और ये पेट्रोल वाला गेज दे रखा है। बीच में डिजिटल में क्लस्टर दिया हुआ है जो कि आपकी नॉर्मल से ही इंफॉर्मेशन शो करता है। जो गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील है ना, फ्लैट बॉटम आ जाता है, बट ये लेदर रैप इसके अंदर नहीं मिलेगा। बीच में जो आपको टोयोटा का लोगो एक्स्ट्रा मिल जाएगा, वॉल्यूम के लिए दे रखा है। कोई क्रूज कंट्रोल जो है इस वेरिएंट के अंदर में नहीं मिलता है। और जो स्टीयरिंग व्हील है ना गाड़ी का, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट के साथ में मिल जाता है। ऑटो हेडलैम्प्स भी जो गाड़ी के अंदर मिल जाती हैं, बट जो ऑटो वाइपर नहीं मिलते हैं। टच स्क्रीन डिस्प्ले इसके अंदर में सेवन इंच की आती है, वो बड़ी वाली टच स्क्रीन डिस्प्ले नहीं आती जो कि नाइन इंच वाली आती है। डैशबोर्ड देख रहे हो ना, यहाँ पे बलेनो के अंदर क्या है, वहाँ पे ब्लू स्टोन है, बट यहाँ पे beige and piano black finish का यूज है। ऑटोमेटिक गाड़ी के अंदर में क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा, यूएसबी भी जो है गाड़ी के अंदर मिल जाती है, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है, दो ग्लास होल्डर आगे की तरफ में दे रखे हैं, कोई वायरलेस चार्जिंग वगैरह नहीं मिलेगी। फाइव स्पीड ही गाड़ी के अंदर में गियर बॉक्स आएगा, आर्म रेस्ट स्लाइडिंग वाला मिल जाता है और स्पेसिंग भाई इसके अंदर में ओके टाइप की आप लोग को मिल जाती है। I R V M क्या है, मैनुअल में दे रखे हैं इस जी वेरिएंट में, हेलोजन बल्ब साथ में एम दे रखी है। पैसेंजर साइड सनवाइजर में मिरर मिल जाता है और ड्राइवर साइड सनवाइजर में आपको कोई टिकट होल्डर या फिर मिरर नहीं मिलता है। अब एक चीज़ देखोगे, जैसे इसके डोर को करने के लिए ना सिर्फ सेंटर वाली लाइट को ही आपको एडजस्ट करना पड़ेगा अगर आप डोर की सेटिंग में करना चाहते हो तो। गाड़ी के अंदर से ये विजिबिलिटी इशू करेगी, जो टच स्क्रीन और I R V M के बीच में गैप है ना, यहाँ से थोड़ा सा विजिबिलिटी में इश्यू आता है। बाकी साइड विंडो से, ओ आर वी एम में से, आगे से भाई और हर जगह से मुझे ऐसा लगा कि मैं बिल्कुल कंफर्टेबली इसको ड्राइव कर सकता हूँ। बस इशू इसके I R V M के और जो टच स्क्रीन है उसके बीच में गैप का मुझे लगा है। और इस गाड़ी के अंदर एक अच्छी बात है, जैसे आप इस गाड़ी का डैशबोर्ड देखो भाई, कितना बढ़िया से आप लोग को ये लगने वाला है। अब इसकी सीट को मैं छः फुट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर देता हूँ और फिर इसकी सेकंड रो बताता हूँ कि कैसा कंफर्ट मिलता है। इसके अंदर जो नी रूम और लेग रूम है ना भाई साहब, एक नंबर का मिलता है आपको। सेगमेंट में देखोगे ना, इतना नी रूम और लेग रूम किसी भी गाड़ी के अंदर में नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे देखोगे ना तो आपको एयर के वेंट्स मिल जाते हैं, दो चार्जिंग के लिए सॉकेट मिल जाते हैं, एक सी टाइप सॉकेट है और एक इसके अंदर में यूएसबी मिलता है। और पीछे से कुछ ऐसा लगता है इस गाड़ी का डैशबोर्ड देखने में।
और इस गाड़ी का जैसे डैशबोर्ड बेज कलर में दे रखा है ना, तो यहाँ पे थोड़ा सा गंदा होने के चांसेस ज़्यादा मिलते हैं। सेकंड रो में भी क्या है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट इस गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं, बट कोई आर्म रेस्ट जो है गाड़ी में नहीं मिलता है। बीच वाले के लिए टू पॉइंट सीट बेल्ट है, बाकी साइड वाले बंदों के लिए क्या है, इसमें थ्री पॉइंट सीट बेल्ट ही मिलती है। दो जने गाड़ी के अंदर में यूँ है कंफर्टेबली बैठ जाएंगे, और तीन जने बैठेंगे तो यूँ है मतलब बैठ सकते हैं, उनको इतनी कोई दिक्कत नहीं होगी, सिर्फ शोल्डर्स जो है वो टच होंगे। वो तो यार आजकल सभी गाड़ियों में ही टच होते हैं, इसलिए कि सभी गाड़ियों में तीन जने बैठ गए तो बिल्कुल खुले खुले उनके अंदर में बैठ सकते हैं। इसके अंदर जो इंजन आएगा 1.2 लीटर का आएगा, फोर सिलेंडर के साथ में वीवीटी वाला ही। चाहे आपको इसको पेट्रोल लेगा ना वहाँ पे भी बिल्कुल सेम इंजन आएगा, बट जो इसकी CNG के अंदर पावर प्रोड्यूस करेगा 76 bhp है और 98 point N M of torque है। ARI के अकॉर्डिंग 30.6 किलोमीटर पर केजी की माइलेज क्लेम करती है। अगर आप इसको पेट्रोल में चलाते हैं तो 22.3 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज है। तो ये आप पे डिपेंड करेगा गाड़ी किस तरीके से और किस टेरेन में आप ड्राइव कर रहे हो। तो आप देख लो, अब बलेनो में और Glanza में तीस हज़ार रुपये का फ़र्क पड़ता है, तो आपके लिए कौन सी ज़्यादा वर्थ रहती है। देखो, आप एक टोयोटा का लोगो चाहते हो, इसकी लुक पसंद है, तो आप इस Toyota Glanza की तरफ शिफ्ट करें अगर आप वारंटी ज़्यादा चाहते हैं तो। अगर आप चाहते हो कि मैं, मैं सर्विस बाहर से कराऊंगा, मारुति में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तो आप मारुति को चूज़ करें। और मारुति को लेने का एक ये फ़ायदा रहेगा कि मारुति के जो सर्विस स्टेशन है ना वो हर एक जगह पे मिल जाते हैं, ज़्यादातर मारुति के मिलेंगे कंपैरेटिवली टोयोटा से। तो एक ये चीज़ भी देख के ले कि आपके पास मारुति का सर्विस स्टेशन नियर बाई है या फिर टोयोटा का नियर बाई है। तो गाइस आज की वीडियो में यही सब कुछ था। वीडियो पसंद आने पर लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। Bye bye.